हेलो फ्रेंट्स यह मेरा चाठा नमबर कूचन है कूचन में काता है किसी एपी के प्रत्थम और अंतिम पद करमसह 17 और 350 है यदि सार्व अंतर 9 है तो इसमें कितने पद है और इनका योग क्या है यानि कितने पद यानि कि हमको नमबर पुछता है येन और इनका योग यानि क कि एसेन क्या है तो इसमें से वाल को हम हल कर दें यहां पर यानि कि एपी के प्रत्थम पद करमसह 17 और अंतिम पद दिया हुए 350 तो यह लिखते हैं प्रत्थम पद ए तो यह लिखते हैं प्रत्थम पद ए बराबर हो जाएगा 17 और अंतिम पद अंतिम पद दिया हुए ए एन एन है तिन से 50 और सार्व अंतर दिया हुए 9 सार्व अंतर दिया हुए 9 तो इसे में कितने पद है हमको एन निकलना है इन और एसे निकलना योग तो हम सब से पहले ए एन से हम इन निकल लेंगे उसके बाद आम एसे निकलनेंगे क्योंकि ए से निकलने के लिएमको यह डी और एन की ज़़ूरत होती है तो हम यहां लिखते हैं AN से अब AN बराबर 350 तो AN के मेरा यह प्लस AN-1 इंटू D बराबर 350 तो यह कमाने मेरा 17 तो यह लिखते हैं 17 प्लस AN पता करना है मैनस 1 इंटू D कमाने 9 बराबर 350 तो यह लिखते हैं AN-1 इंटू में 9 इंटिन सो पचास 17 इदर प्लस में तो इदर हैगा तो मैनस में 17 होगा तो एन मैनस 1 बराबर एगाटेगा 10 में से 7 इगाटेगा 3 और 4 में से एगाटेगा तीन और यहां 3333 हो गया इसलिए लिखते हैं एन माइनस 1 बराबर 333 नो इधर गुना में इधर गया तो भाग में 30 को हम काटते हैं 9 से 9 9 3 27 26 36 36 तो इन माइनस 1 बराबर हो जाएगा 37 तो इन बराबर हो जाएगा 37 37 वह निदर माइनस में तो बराबर कि इदर प्लास में होगा तो 37 एक आर्थिस यानि कि यह नम को पता हो गया आर्थिस अब यह से निकालेंगे तो हम यह से निकालते हैं अब एस न बराबर तो एस न बराबर होता है एन बाइटो दूसरा फर्मूला लावी करते हैं यह प्लस ए एन तो मेरा एन है और तिस अब यह निकला है एन बाइटो इंटू एक माने 17 प्लस एन दिया हुए तिन सो पचास दो से कटेगा और तिस न इस से चलिए सकते हैं 29 गुने जूटेगा तो हो जागा इन सो सार सट तो गुना करने पर हो जागा 59 सोती है तर यह मेरा एंसर एस न का निकल कर आ गया तो दोस्तों यह रहा मेरा चाठा नमर कुचन चाठा नमर कुचन है धन्यवाद